नमस्कार दोस्तों मैं मनीज आज आप लोगों के सामने अपनी एक नई कविता लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ इसका सीर्षक है मा दोस्तों कुल दिनों पहले अपने न्यूस सुमी होगी कि एक लड़का विदेश से पांच साल वाद अपनी मा से मिलने आ रहा है भारत आता है और जब वह अपर फ्लैट में जाता है तो फ्लैट का दर्वाजा बंद होता है उसे तोड़के वह अंदर जाता है और देखता है कि विस्तर पे उसकी मां मरी पड़ी है जिसकी इनकी मिलतियों तीन साल पहले हो चुगी थी किवाल हट्डियों का मात्र ठाचा पढ़ा था सभ्लता पहले हैं और उस्हें तीन साल पहले अपनी मा से बादीट तो जब इस तर रह की बाते सुने को मिलती हैं जब इस तरह की घटनाएंहि violation को मिलती भड़ी तकलीफ होतीó और इसी तर्द को इसी तकलीब को मैंने सब्दों में पी रोने का प्रयास किया है अपनी इस नई कविता में जिसका सिर्षक है मा पच्पन में जब हम छोटे थे बच्पन में जब हम छोटे थे, लगती भूख तो हम रोते थे, माँ हमको खाना देती थी, भूखे पेट वो खुद सोती थी बच्पन में जब हम छोटे थे, लगती भूख तो हम रोते थे, माँ हमको खाना देती थी, भूखे पेट वो खुद सोती थी बच्पन में जब हम छोटे थे, जल्दी जल्दी बिमार होते थे, माँ सिर्पे पट्टी रखती थे, तेलों की मालश करती थे बाहर खेलने जब जाते थे, चोट लगा कर हम आते थे, घाओं पर मरहम रखती थी, माँ अपनी कितनी अच्छी थी बाहर खेलने जब जाते थे, चोट लगा कर हम आते थे, खाओं पर मरहम रखती थी, माँ अपनी कितनी अच्छी थी पर अब जब हम बड़े हो गए, पैरों पे अपने खड़े हो गए, मम्मी हमको भारी लगती, आखों की चिंगारी लगती, मा की बातें कान पकाते मा की बातें कान पकाती, फूटी आँख भी नहीं सुहाती, साकर सब अपमान हमारे, चुप रहती, वो कुछ ना रहती मा तब भी भूखी सोती थी दोस्तों बच्पन में हमारे लिए मा तब भी भूखी सोती थी मा अब भी भूखी सोती है लेकिन तब वो खुश रहती थी पर अब वो हरपल होती क्या हम इतने व्यस्त हो गए काम में इतने मस्त हो गए जननी को ठुकरा बैठे हैं लाजा और सर्म गवाँ बैठे हैं भूल गए हम मा के प्यार को ममता के प्यारे दुलार को दूद का कर्ज भुला बैठे हैं सोचो हम कैसे बच्चे माने हमको खून से सीचा माने हमको खून से सीचा हम उसको तड़ पाते हैं प्रिध्धास्रम में उसको इस उम्र में छोड़ के आते हैं माने हमको खून से सीचा हम उसको तड़ पाते हैं प्रिध्धास्रम में उसको इस उम्र में छोड़ के आते हैं कौन से सिक्षा देते हैं हम आने वाली पीड़ी को जबकी हाथ पकड़ बाहर कर आते मा बोड़ी को कौन से जिक्षा देते हैं हम आने वाली पीड़ी को जबकी हाथ पकड़ बाहर कर आते मा बोड़ी को घी का दीपक रोज जलाते घी का दीपक रोज जलाते जाकर हम देवाले में और मा अपनी बैट के रोती गी का दीपक रोज चलाते जाकर हम देवाले में और मा अपनी बैट करोथी, दिन भर अना थाले में वो हमा जो अपने बच्चों के लिए जान दे सकती है और बुढ़ापे में बच्चों के प्यार के लिए तरस्ती है वो हमा जो अपने बच्चों के लिए जान दे सकती है आज बुढ़ापे में बच्चों के प्यार के लिए तरस्ती है कहता हूँ मैं बहुत हो चुका मा को अब अपनाओ तुम कर देगी ओशमा तुमें पसपास में उसके जाओ तुम सुन रखा है मैंने सुन रखा है मैंने मानो कर्म के फलकों पाता है जो जैसी खेती करता है वैसी फसल उगाता है सुन रखा है मैंने मानो कर्म के फलकों पाता है जो जैसी खेती करता है वैसी फसल उगाता है घर में मा की सेवा कर लो घर में मा की सेवा कर लो भाग के तिरा जग जाएगा चार धाम की यात्रा का पुन्नी तुझे बिल जाएगा धन्यवाद दोस्तों प्लीज कमेंट करिए कैसे लगी आपको ये पोयम थांक्यू सो मच शुक्त